हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग एक नया टॉपिक स्टडी करने जा रहे हैं जिसका नाम है mathematical analysis of unit cells in cubic lattice. मतलब क्यूबिक लैटिस में जो भी unit cells होती हैं उनके हम कुछ मैथमेटिकल पैरामीटर्स स्टडी करेंगे जिनके ऊपर बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आते हैं एग्जाम्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो पैरामीटर है <clears throat> वो है number of atoms per unit cell in the lattice. आप सब जानते हैं कि जो लैटिस होती है वो कई unit cells के बार बार रिपीट करने से बनती है। जैसे एक यूनिट सेल लिया तो उसके ऊपर भी यूनिट सेल होती है, उसके नीचे भी, उसके आगे भी, उसके पीछे भी, उसके लेफ्ट साइड भी और उसके राइट साइड भी। यानी जब हम बहुत सारी unit cells का बार बार रिपीटिशन करते हैं तो उससे हमें एक लैटिस या क्रिस्टल मिलता है। तो ऐसे में पर यूनिट सेल कितने नंबर ऑफ एटम्स पाए जाते हैं ये हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे Simple cubic यानी प्रिमिटिव यूनिट सेल को। इसमें आप लोग ध्यान से देखिए, यहाँ पे जो एटम्स हैं वो केवल क्यूब के कॉर्नर्स को ऑक्यूपाई कर रहे हैं और क्यूब के कॉर्नर कितने होते हैं? फोर एंड फोर, यानी एट कॉर्नर्स होते हैं। तो ऐसा लग रहा है कि इस यूनिट सेल में एट एटम है, जो कि एकदम सही नहीं है, क्योंकि ये जो कॉर्नर वाले एटम है ये बाकी यूनिट सेल में भी तो शेयर हो रहे होंगे। जैसे अगर आप लोग यहाँ पे आप इस डायग्राम को देखें तो ये देखिए चार एटम है और ये पीछे वाले एटम को मिला के देखा जाए तो चार एटम हो गए, टोटल एट एटम यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं। लेकिन ये सारे के सारे एटम इसी यूनिट सेल में नहीं है, ये बाकी यूनिट सेल में भी शेयर होंगे। तो हम लोग सबसे पहले कॉर्नर का शेयर निकालेंगे। तो देखिए क्यूब का जो कॉर्नर होता है वो टोटल एट यूनिट सेल में शेयर होता है। कैसे, चलो देखते हैं। जैसे ये एटम है, इस यूनिट सेल में भी है, इसके राइट साइड में एक यूनिट सेल होगी उसमें भी होगा, इसके ऊपर यूनिट सेल होगी उसमें भी ये शेयर होगा, इसके राइट साइड में जो यूनिट सेल है उसके ऊपर एक यूनिट सेल होगी उसमें भी शेयर होगा, इसके आगे भी देखा जाए तो एक यूनिट सेल होगी उसमें भी शेयर होगा। ठीक है, अब इसके आगे जो यूनिट सेल होगी उसके ऊपर एक यूनिट सेल होगी उसमें भी शेयर होगा, इसके राइट साइड में जो यूनिट सेल थी उसके आगे एक यूनिट सेल बनाएंगे उसमें भी शेयर होगा, और इस यूनिट सेल के ऊपर जो यूनिट सेल होगी उसमें भी शेयर होगा। कहने का मतलब जो क्यूब का कॉर्नर होता है वो टोटल एट यूनिट सेल में शेयर होता है। तो पर यूनिट सेल इसका कितना शेयर आया? One by eight. तो इस तरह से अगर हम लोग देखें तो यहां पे जो number of atoms per unit cell आएंगे वो आएंगे One by eight into eight equal to one. ठीक है बच्चों, यानी simple cubic लैटिस में जो number of atoms per unit cell होते हैं वो एट नहीं होते हैं, बल्कि वो होते हैं one by eight into eight यानी वन के बराबर। और एक बार मैं फिर से बता देता हूं कि ये कैसे कैलकुलेट किया गया। देखिए, क्यूब के एट कॉर्नर्स होते हैं और हर कॉर्नर एट यूनिट सेल में शेयर होता है, तो जो नंबर ऑफ एटम्स आएंगे वो आएंगे एक कॉर्नर का share multiplied by number of corner. अब एक कॉर्नर का शेयर कितना है वन बाई एट और कॉर्नर है कितने एट, तो total number of atoms per unit cell one हो जाएंगे। ये चीज यहाँ पे आप इस थर्ड डायग्राम में देखिए ध्यान से, ये कॉर्नर वाला जो एटम है इसका वन एट्थ पार्ट देखिए दिखाया गया है, यहाँ पे भी वन एट्थ पार्ट है, यहाँ पे भी वन एट्थ पार्ट है। तो एक बात ये अच्छे से ध्यान रखिए कि जो क्यूब का कॉर्नर होता है वो टोटल एट यूनिट सेल में शेयर होता है, यानी कॉर्नर का शेयर वन बाई एट होता है। चलिए अब हम लोग दूसरी यूनिट सेल देखेंगे जिसका नाम है body centred cubic unit cell. इसमें आप देखिए कॉर्नर पे एटम है ही और एक एक्स्ट्रा एटम यहाँ पे बॉडी के सेंटर पे भी है। ठीक है, तो ये देखिए चार एटम ऊपर, चार एटम नीचे और बीच में ये एक एटम है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो कॉर्नर का शेयर तो वही है वन बाई एट, और जो बॉडी के सेंटर में है उसका पूरा का पूरा शेयर इसी यूनिट सेल में होगा। देखो ये दिखाया गया है क्योंकि ये किसी और यूनिट सेल में शेयर नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे number of atoms per unit cell जो आएंगे वो आएंगे कॉर्नर की वजह से one by eight into eight और बॉडी सेंटर की वजह से वन, तो टोटल ऐड किया तो two atoms per unit cell आ गए बॉडी सेंटर्ड लैटिस में। चलिए अब इसके बाद जो तीसरी यूनिट सेल पॉसिबल है क्यूबिक लैटिस में उसका नाम होता है एफ सी सी, यानी face centred cubic unit cell. इस यूनिट सेल में एटम कॉर्नर के साथ साथ हर फेस के सेंटर पे भी होते हैं। अब कॉर्नर का तो शेयर देख लिया आप लोगों ने one by eight, face centre का शेयर कितना होगा तो ये देखिए यहाँ पे दिखाया गया है फेस सेंटर वाले एटम का जो शेयर होगा वो हाफ होगा, क्योंकि ये जो एटम है फेस सेंटर वाला एटम ये दो यूनिट सेल में शेयर होगा, एक इसमें और एक इसके ऊपर जो यूनिट सेल होगी उसमें ये एटम शेयर होगा। यानी कॉर्नर का शेयर वन बाई एट है और फेस सेंटर का शेयर है हाफ, तो total number of atoms per unit cell जो एफ सी सी लैटिस में आएंगे वो आएंगे one by eight into eight plus half into six यानी फोर। हाफ इंटू सिक्स क्यों किया? क्योंकि हाफ है फेस सेंटर का शेयर और जो नंबर ऑफ फेसेस होती हैं किसी क्यूब में वो सिक्स होती हैं। तो ये बच्चों अच्छी तरह से इसको याद कर लीजिएगा कि जो simple cubic लैटिस है उसमें एक एटम होता है पर यूनिट सेल, bcc में दो एटम होते हैं और एफ सी सी में फोर एटम्स होते हैं।
चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, दूसरा मैथमेटिकल पैरामीटर देखते हैं। इसका नाम है atomic radius. Atomic radius को यहाँ पे डिफाइन किया गया है, it is equal to half of the distance between the nearest neighbour. देखिए नियरेस्ट नेबर्स वो एटम होते हैं जो एक दूसरे को एकदम टच कर रहे होते हैं। तो जब दो एटम एक दूसरे को टच करेंगे तो उनके सेंटर से जो डिस्टेंस हम मेजर करेंगे वो आएगी टू are. ठीक है, यानी जो distance between the nearest neighbours है वो टू are है। तो आर किसके बराबर होगा? नियरेस्ट नेबर्स के बीच की डिस्टेंस डिवाइडेड बाई टू। ठीक है, अब इसे देखिए कैसे कैलकुलेट करेंगे। Suppose A is the edge length of unit cell. ठीक है, तो जो बॉडी डायगोनल की लेंथ होती है पाइथागोरस थ्योरम से वो आएगी रूट थ्री ए। देखिए ये यहाँ पे बॉडी डायगोनल आप देख रहे हैं, ये जो बॉडी डायगोनल होगा पाइथागोरस थ्योरम लगाएं, ये जो एज है ए है और ये जो आप फेस डायगोनल यहाँ पे निकालेंगे वो रूट टू ए आएगा। तो पाइथागोरस थ्योरम से A square plus root two A का स्क्वायर यानी थ्री स्क्वायर, तो ये जो बॉडी डायगोनल यहां से लेकर यहां तक आ रहा है बॉडी डायगोनल, इसकी लेंथ आ जाएगी रूट थ्री ए। बॉडी डायगोनल का मतलब होता है दो अपोजिट कॉर्नर को मिलाने वाली लाइन। तो आपको यहाँ पे ये बात ध्यान रखनी है कि जो बॉडी डायगोनल की लेंथ होती है वो रूट थ्री ए होती है और जो फेस डायगोनल की लेंथ होती है वो रूट टू ए होती है। फेस डायगोनल का मतलब होता है किसी फेस के दो एटम को मिलाने वाली लाइन। यहाँ पे देखिए आप लोग, ये दो फेस के अपोजिट एटम्स हैं, इनको मिलाने वाली जो लाइन है इसे फेस डायगोनल कहेंगे और इसकी वैल्यू होती है रूट टू ए। ये भी निकलता है पाइथागोरस थ्योरम से। कैसे? ये चीज ए है, ये चीज ए है, तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो होगा वो A square plus A square यानी टू ए स्क्वायर होगा। तो ये जो हाइपोटेन्यूज है यानी फेस डायगोनल वो होगा रूट टू ए, राइट। यानी हम लोगों को ये बात ध्यान रखनी है कि बॉडी डायगोनल की लेंथ रूट थ्री ए होती है और फेस डायगोनल की लेंथ रूट टू ए होती है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे simple cubic unit cell को। तो देखिए simple cubic unit cell में जो नियरेस्ट नेबर्स होंगे, नियरेस्ट नेबर्स वो यही दोनों होंगे और इनके बीच की डिस्टेंस कितनी होगी? एज लेंथ के बराबर। और अभी मैंने बताया था कि जो नियरेस्ट नेबर के बीच की डिस्टेंस है उसका आधा कर दो तो रेडियस निकल आएगा। तो नियरेस्ट नेबर के बीच की डिस्टेंस ए है, हाफ किया तो ये आ गई रेडियस ए बाई टू। चलिए bcc में देखते हैं। bcc में जो नियरेस्ट नेबर होंगे कॉर्नर और बॉडी सेंटर होगा और इसके बीच की जो डिस्टेंस होगी वो बॉडी डायगोनल का हाफ यानी root three A by two होगा। यानी नियरेस्ट नेबर के बीच की डिस्टेंस यहाँ पे root three A by two आ रही है। अब इसका हाफ किया तो रेडियस कितनी आ गई? Root three A by four, right. चलिए अब हम लोग fcc में देखते हैं। fcc में जो नियरेस्ट नेबर्स होंगे वो कॉर्नर और फेस सेंटर, ये दोनों एटम नियरेस्ट नेबर होंगे। तो इनकी बीच की डिस्टेंस कितनी होगी बच्चों? ये फेस डायगोनल है, फेस डायगोनल का हाफ किया तो कितना हुआ? Root two A by two. Root two A by two कितना होता है? ए बाई रूट टू।
ठीक है, तो यहां पे कॉर्नर और फेस सेंटर के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी आ रही है, ए बाई रूट टू। अब इसी का हम हाफ कर देंगे तो रेडियस आ जाएगी। इसीलिए देखिए atomic radius fcc में होती है a by two root two. कहने का मतलब यह है कि fcc में पहले नियरेस्ट नेबर ढूंढा तो वो आया कॉर्नर और फेस सेंटर वाला एटम। अब कॉर्नर फेस सेंटर के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, फेस डायगोनल का आधा यानी root two a by two यानी ए बाई रूट टू। तो नियरेस्ट नेबर्स के बीच की डिस्टेंस आ रही है ए बाई रूट टू, तो बाय डेफिनेशन जो atomic radius होगी ए बाई रूट टू का हाफ यानी a by two root two होगी। तो इस तरह से देखिए तीनों यूनिट सेल में हमने एटम की रेडियस फाइंड कर ली। Simple cubic में ए बाई टू, bcc में root three a by four और fcc में a by two root two. ये तीनों फॉर्मूले आप अच्छे से याद कर लीजिए, इस पे क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग डिस्कस करेंगे packing fraction के बारे में। ये जो packing fraction है ये होता है basically fraction of total volume occupied by particles. Particle आपके कुछ भी हो सकते हैं, एटम, आयन या molecule of a solid in a unit cell. ठीक है, यानी किसी यूनिट सेल में जो टोटल वॉल्यूम का टोटल वॉल्यूम का जो भाग, जो फ्रैक्शन एटम के द्वारा ऑक्यूपाई होता है उसी चीज को हम packing fraction कहते हैं, जिससे हमें यह पता चलता है कि उस यूनिट सेल के अंदर एटम्स ने कितना स्पेस फिल किया है। ठीक है, जैसे मान लो packing fraction है जीरो पॉइंट थ्री, तो इसका मतलब है यूनिट सेल में थर्टी परसेंट स्पेस एटम ने फिल कर दिया है और जो रिमेनिंग सेवेंटी परसेंट स्पेस है वो एम्प्टी है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, इसके ऊपर भी काफी क्वेश्चन आते हैं। तो पहले तो आप packing fraction की डेफिनेशन अच्छे से याद कर लो। It is the fraction of total volume occupied by atoms, ions और molecules of a solid in a unit cell. अब इसको हम डिटरमाइन करने के लिए एक फॉर्मूला बना सकते हैं। क्योंकि ये एक फ्रैक्शन है तो इसका जो फॉर्मूला आएगा वो आएगा volume occupied by particles upon total volume of unit cell. अब एटम्स कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेंगे? वेरी सिंपल, पहली बात तो यूनिट सेल में जितने एटम है n into volume of one atom. अब एटम को स्फेरिकल माना गया है तो एक एटम का वॉल्यूम क्या होगा, four by three pi r cube, जहां पे आर अभी आपने पढ़ा था, आर यहाँ पे atomic radius है, आर यहाँ पे atomic radius है। तो किसी यूनिट सेल के अंदर एटम या पार्टिकल कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेंगे, Answer number of atoms into volume of one atom. अब नंबर ऑफ एटम कितने हैं, n, और वॉल्यूम ऑफ वन एटम कितना है, four by three pi r cube. तो जो वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय पार्टिकल्स आया वो n into four by three pi r cube आया। अब यूनिट सेल का वॉल्यूम कितना होगा? भाई यूनिट सेल का वॉल्यूम ए क्यूब होगा, क्योंकि यहाँ पे जो यूनिट सेल है वो क्यूबिक है और क्यूब के वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है एज लेंथ का होल क्यूब। तो किसी भी क्यूबिक लैटिस में packing fraction निकालने का ये फॉर्मूला है, अच्छे से याद कर लीजिए, n into four by three pi r cube upon a cube. चलिए अब हम इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे अलग अलग unit cells में। सबसे पहले simple cubic यानी प्रिमिटिव यूनिट सेल। अगर यहां पे आपको packing fraction निकालना है तो बच्चों n की वैल्यू कितनी रखोगे? अभी मैंने कैलकुलेट किया था simple cubic में n की वैल्यू वन होती है, r की वैल्यू कितनी निकाली थी, a by two. तो यहां पे इस फॉर्मूले में n की वैल्यू रख देंगे वन और r की वैल्यू रख देंगे a by two और सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने में बेटा packing fraction आ जाएगा पाई बाई सिक्स यानी जीरो पॉइंट फाइव टू, जिसका मतलब है फील्ड स्पेस बावन परसेंट होगा और एम्प्टी स्पेस अड़तालीस परसेंट होगा। Similarly B C C unit cell के लिए हम लोग packing fraction कैलकुलेट कर लेंगे। n कितना रखेंगे, अभी पढ़ाया था टू, और r कितना रखेंगे, root three a by four. अब r equal to root three a by four और n equal to two put करोगे तो यहाँ पे जो packing fraction सॉल्व करोगे तो वो आएगा root three pi by eight solve करने पर, जिसको आप पाई की वैल्यू रख दीजिए ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और सॉल्व कर लीजिए तो ये आएगा जीरो पॉइंट सिक्स एट, यानी B C C unit cell में एटम के द्वारा जो फील्ड स्पेस है वो simple cubic unit cell से ज्यादा है, वो है सिक्सटी एट परसेंट। तो फिर एम्प्टी स्पेस कितना आया, हंड्रेड में से सब्ट्रैक्ट करिए तो ये आ जाएगा आपका एम्प्टी स्पेस। यहाँ पे एक करेक्शन होगा बेटा, अड़तालीस परसेंट नहीं होगा, ये होगा thirty two percent. Empty space ध्यान रखिए, करेक्शन कर लीजिएगा, बत्तीस परसेंट होता है बी सी सी में। चलिए अब हम लोग एफ सी सी यानी face centred cubic unit cell में packing fraction निकालते हैं। एन वही फोर रखा जाएगा और आर मैंने अभी सॉल्व किया था, निकाला था a by two root two. तो इस फॉर्मूले से जब आप सॉल्व करेंगे और packing fraction निकालेंगे तो वो आ जाएगा pi by three root two, जिसकी वैल्यू होती है जीरो पॉइंट सेवन फोर, यानी एफ सी सी में जो फील्ड स्पेस होता है वो होता है सेवेंटी फोर परसेंट। तो फिर एम्प्टी स्पेस कितना आया, हंड्रेड में से seventy four seventy four percent subtract करिए तो एम्प्टी स्पेस आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स परसेंट।
तो यहाँ पे मैंने तीनों यूनिट सेल का packing fraction निकाला, जिससे हमें ये पता चल गया कि कितना परसेंट एम्प्टी स्पेस किस यूनिट सेल में आ रहा है। तो बच्चों ये अच्छे से याद कर लीजिएगा तीनों के packing fraction, ठीक है। Simple cubic का zero point five two, B C C का zero point six eight, F C C का ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर, यानी मैक्सिमम packing fraction होता है एफसीसी का और मैक्सिमम एम्प्टी स्पेस आएगा simple cubic में। Simple cubic में एम्प्टी स्पेस कितना आएगा? अड़तालीस परसेंट, और बीसीसी में जो एम्प्टी स्पेस आएगा बत्तीस परसेंट, और एफसीसी में एम्प्टी स्पेस आएगा छब्बीस परसेंट। तो ये था बच्चों packing fraction के बारे में। अब बच्चों हम लोग लास्ट मैथमेटिकल एनालिसिस करने जा रहे हैं यूनिट सेल का। उसका नाम है density ऑफ यूनिट सेल, जिसको हम डिनोट करते हैं रो से। आप सब जानते हैं कि जो density होता है ये मास और वॉल्यूम का रेशियो होता है। density का फॉर्मूला होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो किसी यूनिट सेल की density अगर हमें निकालनी है तो हम क्या करें, हम लोग मास ऑफ यूनिट सेल निकाल लेंगे, वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल निकाल लेंगे और दोनों को डिवाइड कर देंगे, तो density का फॉर्मूला डिराइव हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग निकालेंगे मास ऑफ यूनिट सेल। भाई किसी भी यूनिट सेल का जो मास होता है वो उस यूनिट सेल में जो पार्टिकल्स होते हैं यानी एटम्स, आयंस या मॉलिक्यूल, उनकी वजह से होता है। तो अगर हमें यूनिट सेल का मास निकालना है <clears throat> तो उस यूनिट सेल में जितने भी एटम्स हैं उनका हम मास निकाल लेते हैं। तो कैसे निकाला जाए मास? सबसे पहले हम ये देखेंगे कि उस यूनिट सेल में कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं और एक एटम के मास से मल्टीप्लाई कर देंगे। यानी मास ऑफ यूनिट सेल होगा number of atoms per unit cell into mass of one atom, ठीक है। अब number of atoms per unit cell को एन से डिनोट किया जाता है, जो अभी मैंने कैलकुलेट करना सिखाया था। अब एक एटम का मास कैसे निकाला जाए? एक एटम का मास निकालने के लिए हम लोग मोल कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। मोल कॉन्सेप्ट ये कहता है कि किसी भी एक एटम का मास अगर निकालना है तो molar mass upon Avogadro number, क्योंकि जो मोलर मास होता है वो होता है बेटा वन मोल एटम का मास, और वन मोल एटम में आवोगाद्रो नंबर के बराबर एटम्स होते हैं। तो एक एटम का मास जो होगा वो molar mass upon Avogadro number होगा। मोलर मास को ही हम लोग एटॉमिक मास भी कहते हैं। तो इस तरह से जो मास ऑफ यूनिट सेल आया वो N M by N A आ गया, जहां पे एम है मोलर मास यानी एटॉमिक मास या मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉलिड, और एन ए है आवोगाद्रो नंबर। तो चलिए बच्चों, ये था मास ऑफ यूनिट सेल के बारे में। अब हम लोग वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल निकालेंगे, जो बहुत ईजी है क्योंकि ये क्यूब है, तो वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल होगा ए क्यूब, जहां पे ए है edge length of unit cell.
तो आप लोगों ने देखा कि जो मास है वो N M by N A है और वॉल्यूम है ए क्यूब, तो हम इन दोनों को डिवाइड कर देंगे और density का जो फॉर्मूला है वो डिराइव कर लेंगे, जो आएगा rho equal to N M by N A A cube. ठीक है, अब कभी भी ये density का क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में दिखाई दे तो सबसे पहले देखिएगा कि लैटिस कौन सी है, यूनिट सेल कौन सी है। अगर simple cubic unit cell है तो एन की वैल्यू रखिएगा यहाँ पे वन, अगर bcc है तो एन की वैल्यू रखिएगा टू, और अगर fcc है तो एन की वैल्यू रखिएगा फोर। एज लेंथ आपको या तो क्वेश्चन में दिया होगा या फिर atomic radius दिया होगा। atomic radius से हम लोग एज लेंथ निकाल सकते हैं। कैसे? जैसे आपको bcc दे रखा है और bcc में आर होता है root three A by four, तो ए इक्वल टू कितना हो जाएगा four R upon root three. R दिया होगा तो यहां से एज लेंथ आ जाएगा। ऐसे ही fcc में अगर atomic radius दिया है तो हम एज लेंथ निकाल लेंगे। उसके लिए फॉर्मूला है R equal to A by two root two, जो अभी आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। तो ये था बच्चों density ऑफ यूनिट सेल के बारे में। तो इस तरह से हमने क्यूबिक लैटिस में जो तीन तरह की यूनिट सेल होती हैं, simple cubic, body centred cubic और face centred cubic, इन तीनों का मैथमेटिकल एनालिसिस कर लिया और फॉर्मूले डिराइव किए। ये फॉर्मूले आपको याद करने हैं। सबसे पहला था number of atoms per unit cell, दूसरा पैरामीटर था atomic radius का, और तीसरा था packing fraction का, और चौथा था density ऑफ यूनिट सेल का।